हेलो एवरीवन, नमस्ते, आदाब एंड सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो देखिए जी, आज दिन है शनिवार और अभी सुबह का टाइम हो रहा है, सुबह के सात सवा सात हो रहे होंगे। तो हम जो है छत पर आए थे। यहाँ टाइसन बाबू जो है देख रहा था और गर्मी का मौसम हो रहा है तो इस वजह से सुबह सुबह छत पर आते हैं, थोड़ा सा सूरज की रोशनी भी ले लेते हैं और सुबह ठंडी हवाएं चल रही होती हैं तो वो भी थोड़ा टाइम हम बैठ लेते हैं। अपने लिए भी थोड़ा टाइम निकालना चाहिए तो थोड़ी देर हम अपने लिए भी बैठ जाते हैं। तो देखिए जी, ये है वो वाला वृक्ष जो मैंने आपके साथ शेयर किया था। तो आज इस पर अभी धूप नहीं पड़ रही थी तो इसकी देखिए लुक कितनी अलग थी। उस दिन धूप पड़ रही थी तो कितना वो अलग सा दिख रहा। और यहाँ पर फिर टाइसन के कान साफ कर रहे थे।
सुबह के आठ बज रहे हैं और मैंने जो है साफ़ सफाई कर ली है, झाड़ू वगैरह सब लगा लिया है, पोछा भी लग गया है। वो आज ये मैं कपड़े छत से लेके आई हूँ, कल धुले थे, आज सैटरडे फ्राइडे को धुले थे, तो इनको अभी तह लगानी है। तो यहाँ पर मैंने जो है दीवान पर रख दिया है इनको और सोफ़ा वगैरह बिल्कुल साफ़ कर दिया। कुशन मैं ऊपर रखती हूँ क्योंकि यहाँ पर बाबू बैठता है तो फिर वो नीचे फेंक देता है इस वजह से। और रूम का ब्लैंकेट वगैरह भी जो है बिछा दिया है, बाबू के टॉयज पड़े हैं क्योंकि वो खेलता है। और मतलब कि अभी सिर्फ जो है ब्रेकफास्ट करने का काम बचा है और बाबू इधर आ गया है, घूमने गया था, देखिए अभी नीचे जा रहा है। लड्डू चलो ऊपर आओ, टाइसन चलो ऊपर। तो देखिए जी ये यहाँ पर आ गया है। अभी मैं लगाती हूँ कपड़ों की, और कपड़ों की तह लगाने के बाद फिर मैं नहाऊंगी। और मैंने इसे कराई है सर की मसाज। अभी छत से हम आए हैं, छत से मैंने अपने हस्बैंड से जो है अपने सिर की मसाज कराई क्योंकि कल है संडे, तो कल को जो है मैं अपना हेड वॉश करूँगी। आज ही जो है ऑयलिंग करवा ली, तो इससे अच्छे से जो है बाल भी सही रहते हैं और थोड़ा सा ब्लड सर्कुलेशन भी सर का सही हो जाता है। तो चलिए अभी मैं कपड़ों की तह लगाऊं।
ਗਰਮੀ ਲੱਗਦੀ ਗਰਮੀ ਲੱਗਦੀ ਬਹੁਤ ਗਰਮੀ ਹੈ। ਏਸੀ ਲਾ ਦੀ ਏਸੀ ਕਿੱਥੇ ਬਾਬੂ ਦਾ? ਚਲੋ ਏਸੀ ਲਾਈਏ। ਚਲੋ ਫਿਰ। ਚਲੋ ਉੱਠੋ ਜੀ ਏਸੀ ਲਾ ਦੋ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ। ਗਰਮੀ ਲੱਗਦੀ। ਪੁੱਠਾ ਹੋ ਜਾ। ਪੱਖਾ ਚੱਲਦਾ ਹਵਾ ਲੱਗ ਜਾਣੀ। ਚਲ।
ਹਟ ਜਾ। ਪੀ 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 ਪੀ। ਕਿਉਂ ਹਟਾ? ਪੀ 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 ਪੀ।
तो देखें जी, नौ बज रहे हैं। टाइम अगर मैं आपको दिखाऊं, देखिए नौ बज रहे हैं और बाबू यहाँ पर सो रहा है मज़े की नींद में। यहाँ से मैंने कपड़े सब उठा लिए, बिस्तर को अच्छे से बिछा दिया, हम नहा भी लिए हैं। और इधर जो है ये मैंने खाना भी बना लिया, सब्जी बना ली थी रात को ही, चाय बन चुकी है। इधर ब्रेड को सेक रहे हैं ये पति परमेश्वर। मैं नहा ली हूँ, नहाकर मैंने ये पहने हैं कपड़े और इधर माथा भी टेक रही है भगवान को। और अभी बस खाना खाएंगे और खाना खाने के बाद जाएंगे नीचे और फिर नीचे जाकर आपसे शेयर करते हैं कि आगे क्या करते हैं क्या नहीं। तो देखिए जी, मैं नीचे आ चुकी हूँ और काम करना मैंने स्टार्ट कर दिया था क्योंकि मुझे आज देने हैं इमरजेंसी कपड़े किसी के। तो पहले आकर नीचे मैंने वो कंप्लीट किए। अभी मतलब सारा काम साफ सफाई करने के बाद कपड़े कंप्लीट किए और उसके बाद जो अभी मैं फ्री हुई हूँ, टाइम दिखाती हूँ आपको। देखिए टाइम ग्यारह बजकर आठ सात हो गए हैं और अभी मैंने जो है देखिए सिलाई का ये जितना भी था ख़त्म कर लिया है। अभी करनी है मुझे कटिंग, क्योंकि आज शाम को मैंने एक और सूट जो है सिलाई करके देना है। बाकी सारे जो कंप्लीट करने आज देने थे वो मैंने करके रख दिए। और आज आज मैंने पहना है जी सूट अपना पुराना सा ही, तो वो आपको दिखाती हूँ। और गर्मी बहुत है, पसीने बहुत आ रहे हैं। तो ये वाला सूट है मेरा, ये मैंने चूड़ीदार स्टिच किया था, तो आज मैंने ये पहना है। और काफ़ी कपड़े जो है ढीले होने शुरू हो गए हैं मेरे, बॉडी अपनी शेप में आ रही है, क्योंकि आ, मुझे था कि थोड़ा सा ना अपना मुझे वज़न सही नहीं लगता था, तो मुझे था कि मुझे अपना वज़न थोड़ा सा कम करना है। तो ये मेरा सूट है। अब भी मतलब कपड़े, अब जो भी कपड़े पहना करूँगी तो वो आपके साथ जो है शेयर किया करूँगी, आपको फुल दिखाया करूँगी, क्योंकि अब तो मिरर लग गया है तो आसानी से मैं आपको दिखा सकती हूँ। और आपको अगर कोई मेरी ड्रेस पसंद आती है तो आप मुझे बता देना, फिर मैं जो है उसकी कटिंग स्टिचिंग भी आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। तो वो भी आपको एक प्लस पॉइंट है मेरी वीडियो देखने का। तो चलिए जी, अब मैंने करनी है कटिंग स्टार्ट। कस्टमर का सूट मुझे देना है शाम को, ये मैंने सूट रख रखा है, तो इसकी कटिंग करूँगी और कटिंग करने के बाद फिर स्टिचिंग करनी है। और फिर अगर फ्री हुई तो फिर आपसे बात करूँगी, नहीं तो थोड़े टाइम रुक कर जो है आपको कपड़े दिखाऊंगी जो मैंने बाय किए हैं वो वाले।
तो देखिए जी, मैं ऊपर आ चुकी हूँ और कपड़े मैंने चेंज कर लिए थे, सूट उतार दिया है और टाइम जो है घड़ी तो रुकी हुई है तो साढ़े सात जो देखिए सात छत्तीस हो गए हैं। तो मैं कपड़े जो है साथ में छत पर ही ले आई थी, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूँगी क्योंकि नीचे मुझे टाइम नहीं मिला था शेयर करने का। तो चलिए जल्द से जल्द आपके साथ जल्दी जल्दी मतलब आपके साथ शेयर करती हूँ और फिर मुझे बनाना है खाना। चपातियाँ सेकूँगी जल्दी से और फिर खाना खाएँगे। तो पहले आपके साथ कपड़े शेयर कर दें और फिर करते हैं वीडियो का एंड। तो देखिए जी, सबसे पहला सूट है ये ये है पिंक कलर का, इसमें कलर ये देखिए, ये जो कलर आ रहा है, ये बिल्कुल एग्जैक्ट कलर आ रहा है, पिंक कलर मजेंटा शेड जिसे बोलते हैं, ये वो शेड है। और ये आपको दिख रहा होगा मजेंटा, इसमें छोटी छोटी सी बूटी है और ये प्योर कॉटन का जो है सूट है। आ, ऐसे हाँ ये देखिए, ये ये कलर का है और इस पे जो बूटी है कुछ इस तरह की है। ये मैं जो है पाँच, साढ़े पाँच मीटर जो है फैब्रिक लाई हूँ। तो एक है ये, अभी मैं आपको जो है कट पीस देखिए, इस पर लिखा भी हुआ है साढ़े पाँच मीटर। तो ये पीस लाई हूँ, जब इनकी ड्रेसेस बनाऊंगी तो आपको दिखाऊंगी। ये है रियॉन और ये मैं डीआईवाई करने के लिए लाई हूँ। ये ब्लैक कलर का है, इस पर कुछ इस तरह का प्रिंट है। और ये जो है मैं साढ़े तीन मीटर लाई हूँ क्योंकि इसकी चौड़ाई बहुत ज़्यादा होती है, डेढ़ मीटर का इसका पना होता है। तो एक ये लाई हूँ और इसके कंट्रास्ट में जो है एक ये लाई हूँ, देखती हूँ क्या मैं आपके साथ बनाकर शेयर करती हूँ। तो जी ये दो हो गए ये, और एक मैं तीन मीटर का ये पीस लाई हूँ, नेवी कलर का ये कपड़ा है और इस पर ऐसे पत्तियों का प्रिंट बना हुआ है। तो इसकी मुझे फ्रॉक बनानी है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। इसके ऊपर भी लिखा हुआ है तीन मीटर, तो ये तीन मीटर का है। तो ये एक रेड वाला जो था वो नीचे था, वो मैंने आपको दिखा दिया। और ये चार जो हैं वो यहाँ पर यहाँ दिखा दिए मैंने आपको, मतलब पांच सूट है टोटल। और एक रेड की मैंने कटिंग की थी तो वो आपके साथ शेयर कर दिया था। तो अभी जो मैंने आपके साथ इसको बस सिंपल पीस जो है इनको ही शेयर किया है। और फिर जो है इनकी जैसे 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 ड्रेसेस बनाती जाऊंगी वैसे वैसे आपके साथ शेयर करती जाऊंगी। तो चलिए जी, अब मुझे बनाना है खाना और आपके साथ मुलाकात होगी कल। मिलते हैं आपको कल। मतलब रोज़ जो है व्लॉग रात को ये टाइम ही मैं अपलोड किया करूँगी, तो बने रहिएगा मेरे साथ।
तो चलिए जी, मिलते हैं आपको नेक्स्ट अच्छे से व्लॉग के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए जल्द से जल्द सब्सक्राइब। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। शुभ रात्रि।